दिली रोड इस्थित निम्स विश्विध्यारे राइस्थान जैपूर के निम्स इंस्टिटूट औफ पेरामेडिकल टेक्नोलोजी की ओर से राइजिंग अवियरनेस फॉर मायोपिया की थीम पर एक दिवसिय मायोपिया कंट्रोल पर इंटरनेशनल सेमिनार का आउजन किया गया इसमें रूस और इंग्लेंड के डेलिगेट्स ने हिससा लिया इस सेमिनार का आउजन इंडियन आप्टोमेटरी एसोसियेशन के सहयोग से हुआ है तो वहीं कारिकरम मैं बतोर मुख्य वक्ता कॉंटा मैक कंपनी से डॉक्टर मार्टीन कॉनवे ने बताया कि मायोपि के मरीज पाए जाते हैं मायोपिया पर काब उपाने के लिए इंडियन आप्टोमेटरी एसोसियेशन के साथ कॉंटा मैक कंपनी के साथ समझोता हुआ है तो वहीं कारिकरम मैं रस्या शे नेत्र रोग विशेशग्य डॉक्टर कैथरीन ने कहा कि आज मायोपिया का इलाज वेश्विक इस तर पर किया जा रहा है कि अवेशगा है तो बसक्की अपनी के बस्दित भरे रहाऊ है थाजीन के विशेशगा मैधने है। एप्सेशन तो प्रोग सब्स्पारी क क्या है विए जिएूप दिक कि अविएष ब्सक्राइख यटे प्सकी का थाफुट जड़ों के लिए प्सक्राइएने के। we produce materials used for these lenses, so we're here to talk to practitioners and students about the properties of materials, which materials to use and the overall benefits and what they need to be aware of when fitting these lenses. My name's Rees Hughes and I'm with Contomec. They have a lot of technical aspects of the lens to choose, correct and vision to correct these things. They have a lot of technical knowledge and sound. That's why students have a lot of benefit. And they will follow what they have told us, and they can be good for the people. It's a very good approach from the Optometry Department. Many students have enjoyed this CME and got a lot of knowledge.